Hello friends, medicine biochemistry BP two zero three T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में रेगुलेशन ऑफ एंजाइम्स के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग एंजाइम रेगुलेशन के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, Enzyme Induction के बारे में बात करेंगे और Enzyme Repression के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे रेगुलेशन ऑफ एंजाइम्स के बारे में बात करते हैं तो हमारा जो शब्द है यहाँ पे रेगुलेशन, उसका मतलब होता है कंट्रोलिंग। तो हमारे एंजाइम को कंट्रोल करने की प्रोसेस हमारा सिंपली यहाँ पे एंजाइम रेगुलेशन कहलाता है। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारा एंजाइम का रेगुलेशन होता है, जो हमारे सेल्स के अंदर अलग-अलग प्रकार की मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती हैं उसको कंट्रोल करने की जो हमारी प्रोसेस है वही सिंपली हमारा एंजाइम का रेगुलेशन यहाँ पे कहलाता है। और अगर हम लोग बात करते हैं ये किस किस तरह से अचीव होता है, तो या तो हमारे एंजाइम की जो एक्टिविटी है वो इन्हेंस या डिक्रीज्ड होती है तो उस कंडीशन में हमें एंजाइम का रेगुलेशन देखने को मिलता है, या जो हमारे सेल के अंदर की कंडीशंस होती हैं वो अगर अल्टर होती हैं, चेंज होती हैं, लाइक उसका पीएच चेंज होता है, आयनिक स्ट्रेंथ अगर वहाँ पे चेंज होती है, तो उस कंडीशन में हमें एंजाइम का रेगुलेशन होते हुए देखने को मिलता है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो सेल्स के अंदर अलग-अलग प्रकार की मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती हैं उनको कैटलाइज करने का काम हमारे एंजाइम्स यहाँ पे करते हैं। और हमारा जो एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को कंट्रोल करने की जो प्रोसेस है वो हमारी सिंपली एंजाइम का रेगुलेशन यहाँ पे कहलाती है। और इसको हम लोग दो तरीके से अचीव करते हैं। पहला है एंजाइम की एक्टिविटी या तो बढ़ जाए या वहाँ पे घट जाए तो हमारा एंजाइम का जो रेगुलेशन है वो वहाँ पे हो जाता है, या जो सेल है उसके अंदर की जो कंडीशंस हैं वो अगर वहाँ पे चेंज हो जाती हैं, पीएच में बदलाव आता है, आयनिक स्ट्रेंथ में बदलाव आ, आ जाता है, तो फिर हमें एंजाइम की एक्टिविटी वहाँ पे चेंज होते हुए देखने को मिलती है और एंजाइम का रेगुलेशन हमें होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे वो मॉलिक्यूल्स जो कि एंजाइम की एक्टिविटी को यहाँ पे बढ़ाने का काम करते हैं वो हमारे एक्टिवेटर्स कहलाते हैं, और वो हमारे मॉलिक्यूल जो कि एंजाइम की एक्टिविटी को डिक्रीज करने का काम करते हैं वो हमारे यहाँ पे सिंपली इनहिबिटर्स कहलाते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो एक्टिवेटर्स हैं उनके बारे में बात करते हैं तो वो क्या करते हैं कि वो यहाँ पे काफ़ी कम समय में हमारे एंजाइम से कैटलाइज रिएक्शन के रेट को थाउजेंड टाइम तक इंक्रीज करने की उनके अंदर कैपेबिलिटी होती है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर कोई हमारा सब्सटेंस है, मॉलिक्यूल है, वो हमारे एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़ा दे रहा है तो वो एक्टिवेटर कहलाएगा, और हमारा ऐसा मॉलिक्यूल या सब्सटेंस जो कि एंजाइम की एक्टिविटी को कम कर देता है वो सिंपली हमारा इनहिबिटर यहाँ पे कहलाता है। और एक जो हमारे एक्टिवेटर्स हैं वो थाउजेंड टाइम हमारे एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़ाने का काम यहाँ पे करते हैं। उसके बाद में अब हम लोग एंजाइम का जो रेगुलेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारा जो एंजाइम का होता है वो रेगुलेशन अगर हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमें दो तरीके से अचीव होते हुए देखने को मिलते हैं। तो हमारा इसमें, अ, अगर हम लोग आसान तरीके से कहें तो क्या हो सकता है कि अगर हम लोग जो एंजाइम की एक्टिविटी है अगर उसको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करना है तो अगर हम लोग एंजाइम की क्वांटिटी को ही अगर बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं तो उस कंडीशन में हमारे एंजाइम की एक्टिविटी हमें रेगुलेट होते हुए देखने को प्राप्त होती है, या एंजाइम कि अगर क्वांटिटी हम इंक्रीज या डिक्रीज वो नहीं करते हैं, उसकी जो उसकी जो एक्टिविटी है उसको ही हम लोग कंट्रोल कर लेते हैं कि हमारा उतना ही एंजाइम वहाँ पे वो ज़्यादा एक्टिव हो जाए, तो उस कंडीशन में हम लोग एंजाइम का जो रेगुलेशन है वो कर सकते हैं, या जो हमारे एंजाइम्स हैं उनकी एक्टिविटी अगर कम हो जाए तो उस तरीके से भी हम लोग एंजाइम का रेगुलेशन यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। तो, तो इस प्लेस पे हम लोग एंजाइम का जो रेगुलेशन है वो सिंपली दो तरीके से अचीव करते हैं। पहला है हमारा regulation of the gene expression और दूसरा है regulation of the enzyme activity. तो जो हमारा जीन एक्सप्रेशन है उसको भी हम लोग रेगुलेट करके अपने एंजाइम की जो सिंथेसिस की प्रोसेस है उसको इंक्रीज करके या डिक्रीज हम लोग वो करके अपना जो एंजाइम का रेगुलेशन है वो वहाँ पे कर सकते हैं, या जो एंजाइम की एक्टिविटी है उसको ही हम लोग अगर इंक्रीज या डिक्रीज अगर करते हैं तो उससे भी हम लोग एंजाइम के रेगुलेशन को सिंपली यहाँ पे कर सकते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो क्या होता है कि जो हमारा डीएनए की रेप्लिकेशन की प्रोसेस है उसमें क्या होता है कि हमारे डीएनए से डीएनए का फॉर्मेशन होता है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में हमें जाते हुए देखने को मिलती है। तो जो हमारे डीएनएज हैं उनके अंदर क्या है, प्रोटीन का जो सिंथेसिस है उसका जो वहाँ पे इंफॉर्मेशन है वो हमारे डीएनए के अंदर होता है। फिर वहाँ पे हमें ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस होते हुए देखने को मिलती है। डीएनए से हमारे एक जो पर्टिकुलर प्रोटीन है उसके फॉर्मेशन के लिए जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो फिर मैसेंजर आरएनए के फॉर्म में हमें ट्रांसफ़र होते हुए देखने को मिलती है। फिर हमारा जो होता है मैसेंजर आरएनए, जो हमारा आरएनए है वो फिर ट्रांसलेशन की प्रोसेस में इन्वॉल्व होता है और प्रोटीन की सिंथेसिस को करने का वहाँ पे एक तरह से काम करता है। तो इस तरीके से अगर हम लोग जो जीन का एक्सप्रेशन है, हमारा जो प्रोटीन की सिंथेसिस है या जो हमारे एंजाइम की वहाँ पे सिंथेसिस है उसको ही अगर हम लोग ज़्यादा या एक तरह से कम कर देते हैं, जो हमारा यहाँ पे होता है ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस या ट्रांसलेशन की प्रोसेस है, ये अगर हम लोग इंक्रीज़ करेंगे तो हमारे एंजाइम का फॉर्मेशन वहाँ पे वो ज़्यादा होगा। अगर हम लोग इसको यहाँ पे डिक्रीज़ करेंगे तो क्या होगा, हमारा एंजाइम का फॉर्मेशन वहाँ पे कम होते हुए वो देखने को एक तरह से वो प्राप्त होगा। और हमारा जो होता है एंजाइम का वो टर्नओवर है, मीन्स जब हमारा एंजाइम का फॉर्मेशन वो काफ़ी वो ज़्यादा हो जाता है तो वो अपने आप ही एंजाइम का जो वहाँ पे फॉर्मेशन की प्रोसेस है उसको स्टॉप कर देता है, या एंजाइम का जो हमारा वहाँ पे क्वांटिटी है जब कम हो जाती है तो वो अपने आप ही एंजाइम के फॉर्मेशन को बढ़ा देता है। तो इन वो तीन प्रोसेस में बदलाव से हम लोग इन तीन प्रोसेस का जो रेगुलेशन है उससे हम लोग अपने एंजाइम को भी सिंपली रेगुलेट करने का यहाँ पे काम करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा रेगुलेशन ऑफ एंजाइम एक्टिविटी है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा जो सबसे पहला है वो हमारा एलोस्टेरिक जो रेगुलेशन है वो होता है। तो हमारे जो एंजाइम्स हैं उनके ऊपर हमें यहाँ पे एलोस्टेरिक जो साइट है वो देखने को मिलती हैं। हमारे इफेक्टर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आके वहाँ पे अटैच हो जाते हैं। तो जो हमारे होते हैं पॉजिटिव एक तरह से इफेक्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, एंजाइम की एक्टिविटी को इंक्रीज़ करने का काम करते हैं। और जो हमारे होते हैं निगेटिव इफेक्टर वो क्या करते हैं कि वो हमारे एंजाइम की एक्टिविटी को डिक्रीज़ करने का यहाँ पे काम करते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे जो हमारे एंजाइम के ऊपर एक्टिव साइट के अलावा और जो साइट्स होती हैं अगर वो वहाँ पे होती हैं तो वो हमारी सिंपली एलोस्टेरिक जो साइट है वो कहलाती हैं।
और हमारे जो इफेक्टर्स हैं जो कि वहाँ पे अटैच होकर एंजाइम की एक्टिविटी को जो है वो रेगुलेट एक तरह से करने का काम करते हैं, वो हमारे यहाँ पे जो होता है एलोस्टेरिक रेगुलेटर्स है वो सिंपली यहाँ पे कहलाते हैं। उसके बाद में जो हमारा दूसरा है वो है कोवेलेंट मॉडिफिकेशन। तो हम लोगों ने इसके एक तरह से पहले भी बात किया था कि जो हमारे होते हैं वो रिवर्सिबल हमारे इनहिबिटर्स होते हैं, वो हमारे जो एंजाइम्स हैं उनके साथ में वहाँ पे नॉन कोवेलेंटली बाउंड होते हैं, और जो हमारे वहाँ पे होते हैं जो होते हैं इरिवर्सिबल हमारे इनहिबिटर्स होते हैं वो हमारे एंजाइम के साथ में कोवेलेंटली बाउंड होते हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हमारा जो उस प्लेस पे हम कह सकते हैं कि हमारे होते हैं इनहिबिटर या एक्टिवेटर हैं, वो हमारे जो जो एंजाइम है उसके साथ में अगर वहाँ पे कोवेलेंटली बाउंड हो रहे हैं और उसको हम लोग वहाँ पे बदल दे रहे हैं वो किसी तरीके से, तो उस कंडीशन में हम लोग अपने एंजाइम की एक्टिविटी को आसानी से रेगुलेट यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद में हमारा जो तीसरा है वो कहलाता है फीडबैक रेगुलेशन। तो अगर हम लोग जो फीडबैक वो रेगुलेशन है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा वहाँ पे प्रोसेस है, जब हमारा प्रोडक्ट वहाँ पे पर्याप्त मात्रा में बन जाता है तो हमारा वो प्रोडक्ट ही हमारी जो प्रोसेस है, हमारे एंजाइम है उसको इनिबिट वहाँ पे करने का काम करता है, और हमारा जो प्रोडक्ट है उसकी जब कमी हो जाती है तो फिर वो अगेन हमारे एंजाइम को एक्टिवेट करने का वहाँ पे सिंपली काम करता है। तो ये हमारी जो प्रोसेस है ये हमारा फीडबैक रेगुलेशन यहाँ पे कहलाता है। उसके बाद में हमारा जो फोर्थ है वो है proteolytic cleavage of the pro enzymes. तो जो हमारे प्रो एंजाइम्स हैं उसका अगर वहाँ पे प्रोटियोलिटिक क्लीवेज हो जाता है तो उस कंडीशन में भी हमें अपने एंजाइम की एक्टिविटी रेगुलेट होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और यहाँ पे जो हमारे आइसोजाइम्स हैं वो भी हमारा जो एंजाइम की एक्टिविटी है उसको सिंपली रेगुलेट करने का यहाँ पे काम करते हैं। अब हम लोग जो हमारा होता है एंजाइम का इंडक्शन और रिप्रेशन उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो हमारा जो होता है एंजाइम का इंडक्शन और रिप्रेशन है, ये हमारे ऐसे यहाँ पे मेथड्स होते हैं जिससे हमारा जो वहाँ पे एंजाइम है उसका जो वहाँ पे वो रिस्पॉन्स है उसकी स्पीड और उसकी एक्टिविटी को कंट्रोल करने के सिंपली ये यहाँ पे मेथड होते हैं। हमारा जो वहाँ पे एंजाइम उसकी जो एक्टिविटी है उसको वहाँ पे स्पीड अप करने के लिए और कंट्रोल वहाँ पे करने के लिए जो हमारे मेथड्स हैं वो सिंपली हमारे एंजाइम इंडक्शन और रिप्रेशन यहाँ पे कहलाते हैं। हाँ, तो इसमें सबसे पहले हम लोग एंजाइम इंडक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा एंजाइम इंडक्शन है ये एक ऐसा हमारा मेथड होता है जिसमें हमें अपने जो एंजाइम की सिंथेसिस है वो हमें इंक्रीज होते हुए, बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होती है बाय द इफेक्टर मॉलिक्यूल्स। तो यहाँ पे हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा एंजाइम की सिंथेसिस की प्रोसेस है वो अगर इंक्रीज होती है तो वो मेथड हमारा सिंपली एंजाइम इंडक्शन कहलाता है और ये हमें अपने इफेक्टर मॉलिक्यूल्स के थ्रू होते हुए देखने को प्राप्त होता है और ये जीन एक्सप्रेशन के लेवल पे हमें होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस होता है, ट्रांसलेशन का प्रोसेस होता है, जब वो इंक्रीज होता है तो उस कंडीशन में हमें जो एंजाइम की सिंथेसिस है वो इंक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होती है और इसीलिए इसको हम लोग जीन एक्सप्रेशन जो लेवल है उसके ऊपर एंजाइम का इंडक्शन यहाँ पे कहते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारे इफेक्टर जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं वो यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारा वहाँ पे होता है जो होता है वो पॉलीमरेज बाइंडिंग हमारा रीजन होता है, जहाँ पे हमारा जो एंजाइम है जो कि कहलाता है वो पॉलीमरेज एंजाइम, वो वहाँ पे आके होता है, बाइंड होता है, उसके शेप को सिंपली ये अल्टर कर देते हैं, वो चेंज कर देते हैं, जिसके कारण कि जो हमारा यहाँ पे पॉलीमरेज है वो इफिशिएंटली वहाँ पे डीएनए पे हमें बाइंड होते हुए वो देखने को हमें वहाँ पे एक तरह से वो प्राप्त होता है। और ये जो हमारा इफेक्ट है, ये हमारा इंडक्शन का जो इफेक्ट है वो यहाँ पे कहलाता है। और ये जो हमारा होता है कह सकते हैं मॉलिक्यूल है, हमारा जो इफेक्टर यहाँ पे होता है मॉलिक्यूल, ये सिंपली हमारा इंड्यूसर्स यहाँ पे कहलाते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि ये जो हमारे इफेक्टर्स होते हैं वो जो कि हमारे एंजाइम की इंडक्शन की प्रोसेस को यहाँ पे करने का एक तरह से काम करते हैं। ये क्या करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे होता है पॉलीमरेज बाइंडिंग रीजन, जहाँ पे हमारा जो होता है पॉलीमरेज वो आके होता है बाइंड होता है, उसके शेप को ये वहाँ पे चेंज कर देते हैं, जिसके कारण कि डीएनए के ऊपर जो हमारा यहाँ पे पॉलीमरेज है वो आसानी से इफेक्टिवली आके बाइंड हो जाता है और इस तरीके से वो हमारे जीन एक्सप्रेशन को और इफेक्टिवली करने का काम करता है। और ये जो हमारा यहाँ पे इफेक्ट है वो हमारा यहाँ पे इंडक्शन कहलाता है और ये जो हमारे इफेक्टर मॉलिक्यूल्स यहाँ पे होते हैं ये इंड्यूसर सिंपली यहाँ पे कहलाते हैं। तो अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा ई कोलाई होता है उसके अंदर जो हमारा एक यहाँ पे एंजाइम है जो कि है वो बीटा हमारा वो गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है, उसकी अगर हम लोग यहाँ पे सिंथेसिस के बारे में बात करते हैं, ये जो हमारा यहाँ पे एंजाइम होता है ये जो हमारा लैक्टोज है उसकी हाइड्रोलिसिस का काम करता है और इसको जो लैक्टोज है उसको ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट करने का सिंपली काम यहाँ पे एक तरह से करता है। तो अगर हम लोग इसको ग्राफ से देखते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि जो हमारा यहाँ पे वाई एक्सिस है उसमें हम लोगों ने लिया है अमाउंट ऑफ द एंजाइम जो कि हमारा है यहाँ पे बीटा हमारा वो गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है और यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हम लोगों ने अमाउंट ऑफ एडेड लैक्टोज यहाँ पे लिया है। तो जैसे जैसे हम लोग लैक्टोज की क्वांटिटी इंक्रीज यहाँ पे करते जाते हैं क्या होता है कि हमारे एंजाइम की क्वांटिटी हमें बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो ये जो हमारा यहाँ पे हम कह सकते हैं लैक्टोज है उसकी क्वांटिटी जैसे जैसे यहाँ पे इंक्रीज होती है हमें अपना जो एंजाइम की सिंथेसिस है वो यहाँ पे इंक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होती है और ये प्रोसेस हमारा एंजाइम इंडक्शन सिंपली यहाँ पे कहलाता है। उसके बाद में हम लोग एंजाइम के रिप्रेशन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारे होते हैं कह सकते हैं इफेक्टर के जो हमारे यहाँ पे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमारे ऑपरेटर्स के ऊपर हमें सिंपली बाइंड होते हुए देखने को यहाँ पे प्राप्त होते हैं। और फिर ये इस प्लेस पे क्या करते हैं कि अभी हमारा यहाँ पे होता है पॉलीमरेज है, उसकी जो हमारी वहाँ पे होती है बाइंडिंग की साइट होती है, उसके कॉन्फ़िगरेशन को सिंपली ये यहाँ पे बदलने का यहाँ पे काम करते हैं, जिसके कारण कि जो हमारा होता है पॉलीमरेज वो हमारे डीएनए के ऊपर प्रॉपरली इफिशिएंटली बाइंड जो वो नहीं हो पाता है, जिसके कारण कि हमें जो एंजाइम की सिंथेसिस की प्रोसेस है वो हमें यहाँ पे रिड्यूस होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो आसान तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर हमारा एंजाइम की सिंथेसिस की प्रोसेस रिड्यूस होती है तो वो हमारा एंजाइम रिप्रेशन यहाँ पे सिंपली कहलाता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे ऑपरेटर्स के बारे में बात करते हैं कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं, तो ये हमारी ऐसी यहाँ पे जो साइट है वो होती है जिस पे हमें अपना आरएनए जो पॉलीमरेज है वो बाइंड होते हुए हमें देखने को मिलता है और फिर वहाँ से ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है और उससे एमआरएनए का प्रोडक्शन हमें होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि जब हमारे जो यहाँ पे इफेक्टर्स हैं वो जब ऑपरेटर के ऊपर आके बाइंड हो जाते हैं, उसके कॉन्फ़िगरेशन को चेंज कर देते हैं, तो आरएनए पॉलीमरेज उसके ऊपर बाइंड नहीं हो पाता है, जिसके कारण कि ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस हमें प्रिवेंट होते हुए देखने को प्राप्त होती है और हमारा जो वहाँ पे एंजाइम का फॉर्मेशन है वो डिक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो जो हमारे यहाँ पे इंड्यूसर्स होते हैं वो हमारे रिप्रेसर्स के साथ में जब बाइंड हो जाते हैं तो फिर वो ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस को प्रिवेंट करने का सिंपली यहाँ पे एक तरह से काम करते हैं और ये जो हमारा इफेक्ट होता है ये हमारा रिप्रेशन सिंपली यहाँ पे एक तरह से कहलाता है। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे इंडक्शन और जो हमारा वो रिप्रेशन है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारी ऐसी यहाँ पे मैकेनिज्म हो जो होती हैं वो जो कि हमारा जो वहाँ पे होता है इफेक्टर का जो लेवल है उसके ऊपर वो डिपेंड वो करती हैं और हमारा जो पीएच है, न्यूट्रिशन की कंडीशन है, जो कंसंट्रेशन है उसके ऊपर सिंपली हमारा यहाँ पे इंडक्शन और रिप्रेशन की मैकेनिज्म डिपेंड होते हुए हमें देखने को प्राप्त होती हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि हमारा जो वहाँ पे इंडक्शन और हमारा रिप्रेशन की जो यहाँ पे प्रोसेस है वो हमें यहाँ पे जो हमारे इफेक्टर्स का लेवल है उसके ऊपर हमें डिपेंड होते हुए देखने को मिलती हैं, न्यूट्रिशन की कंडीशन के ऊपर, कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड होते हुए देखने को मिलती हैं और हमारे पीएच के ऊपर हमें डिपेंड होते हुए देखने को मिलती हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो रिप्रेशन है उसके एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा ई कोलाई होता है, अगर उसको हम लोग जो अमीनो एसिड्स हैं उनकी सप्लाई अगर हम लोग जो नहीं करते हैं तो जब हम लोग ई कोलाई को अमीनो एसिड की सप्लाई वो नहीं करेंगे तो क्या होगा कि अमीनो जो ई कोलाई है वो फिर वो वहाँ पे खुद चाहेगा कि जो भी अमीनो एसिड है उसको हम लोग खुद से ही खुद से ही वो वहाँ पे सिंथेसाइज करें, तो फिर वो वहाँ पे एक तरह से उन एंजाइम की जो सिंथेसिस है वो हमें इंक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होगी जो कि अमीनो एसिड की सिंथेसिस के लिए नीडेड वहाँ पे सिंपली होंगे। तो अब अगर हम लोग कोई एक हमारा अमीनो एसिड अगर हम लोग ई कोलाई के अंदर इंसर्ट कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो क्या होगा कि उस अमीनो एसिड के प्रोडक्शन के लिए जो एंजाइम रिक्वायर्ड है उसकी सिंथेसिस हमें वहाँ पे डिक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होगी। तो आइए इसको हम लोग ग्राफ से देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक एग्जाम्पल लिया है हिस्टिडिन। तो अगर हम लोग अपना ई कोलाई के अंदर हिस्टिडिन के अमाउंट को जैसे जैसे इंक्रीज करते हैं तो क्या होता है कि हमें ये देखने को मिलता है कि हमारा जो जो होता है amount of the histidine synthesizing enzymes वो हमें सिंपली डिक्रीज होते हुए देखने को मिलते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो अगर हम लोग ई कोलाई के अंदर अगर कोई भी अमीनो एसिड अगर उसको सप्लाई नहीं करते हैं तो क्या होता है कि फिर वो अमीनो एसिड की खुद से सिंथेसिस करने का काम करता है और उसके लिए रिक्वायर्ड एंजाइम को प्रोड्यूस करने का यहाँ पे काम करता है। और जैसे ही हम लोग कोई एक अमीनो एसिड उसके अंदर डाल देते हैं तो क्या होता है कि उस अमीनो एसिड के तो वो उसके अंदर आ गया है, अब उसको उसकी सिंथेसिस करने की आवश्यकता वो नहीं है, तो उस अमीनो एसिड की सिंथेसिस के लिए जो एंजाइम उसने वहाँ पे एक तरह से बनाया था उसकी सिंथेसिस वो वहाँ पे कम कर देता है। मीन्स वो तो एंजाइम आ गया है, वो तो अमीनो एसिड आ गया है, उसको अब उसको बनाने की ज़रूरत नहीं है, तो उसके लिए जो एंजाइम है वो फिर उसका फॉर्मेशन वहाँ पे हमें ब्लॉक होते हुए देखने को प्राप्त होता है। इसीलिए हम लोग यहाँ पे जैसे जैसे हिस्टिडीन की जो कंसंट्रेशन है उसको यहाँ पे इंक्रीज करते जाते हैं, हिस्टि जो हिस्टिडीन की सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड एंजाइम की कंसंट्रेशन हमें डिक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो I think so जो हमारा यहाँ पे एंजाइम का इंडक्शन है, रिप्रेशन है, एंजाइम रेगुलेशन है, ये आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.